भारत के शेर और WWE सुपरस्टार सांगा ने दी ब्रॉक लेसनर को बड़ी धम की बोला अगर भारत में मेरा ब्रॉक के खिलाफ मैच हो जाए तो मैं उसका गेम बजा दूँगा जानेंगे सब कुछ इसी वीडियो में तो वीडियो को पुरा ज़रूर देखिएगा दोस्तो WWE में रोमन रिंस और ब्रॉक लेसनर दो सबसे बड़े सुपरस्टार्स में से एक है मौजुदा समय में हर एक सुपरस्टार इन दोनों में से किसी एक की खिलाफ मैच लड़ना चाहता है इस वीच भारती स्टार सुराफ गुजर एके ए सांगा ने भी इन दोनों लेजन्स में से अपना ड्रीम ओपोनेंट बता दिया पिछले हफते हैदराबाद में हुए सुपरस्टार स्पेक्टेकल के दोरान सांगा ने स्पोर्स किड़ा हिंदी को खास इंटर्व्यू दिया सांगा से जब रोमन रेंस और ब्रॉक लेसनर में से किसी एक ड्रीम ओपोनेंट को चुनने की बात कही गई तो इंडर्श शेर के इस स्टार ने कहा कि रोमन रेंस और ब्रॉक लेसनर में से मेरे ड्रीम ओपोनेंट दा बीस्टी है इंडिया में ये मैच होगा तो मैं लेसनर का गेम बजा दूँगा और इस दोरान सांगा हस भी रहे थे अभी सांगा इंडर्श शेर टीम का हिस्सा है जहां वो वीर मान और जिंदर महल के साथ दिखाई दे रहे हैं इस टीम ने में रोस्टर में कम समय में ही जबरदस्त प्रदर्शन करके दिखाया था इस बीच उन्होंने रो में अपने सामने आने वाले सबी विरोधियों को हराया भीदा हर कोई उन्हें टेग टीम चैंपियन्स बनते हुए देखना चाहता है सांगा से जब ये बात पूछी गई कि अगर उन्हें टेग टीम या वर्ल्ड हेविएट चैंपियन्स बनने का मौका मिलता है तो वो पहले क्या बनना पसंद करेंगे इसका जवाब देते हुए सांगा ने ये बात कही कि ये बहुत मुश्किल सवाल है शायद इसका जवाब में क्या जिंदर पाजी और वीर भी नहीं दे पाएंगे फिलहाल हमारा लक्ष टेक टीम चैंपियन्स बनना है लेकिन अगर मुझे वर्ल्ड हेविएट चैंपियन्स बनने का मौका मिलता है तो भी मैं निश्चित तोर पर उससे ही चुनूँगा तो इस तरह से सांगा ने यहां वर्ल्ड हेविएट चैंपियन्स बनने की भी बात कह डाली है और ब्रॉक लेसनर को दमकी बीदे डाली है लेकिन आपको क्या लगता है कि सांगा ब्रॉक लेसनर को हरा सकते है